सो गाई आज के वीडियो में हम फिर से स्वागत है आज के वीडियो हम बात करेंगे यू कांट मेक दिस चेंज अट इमोमेंट फेस्बुक पर आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलता है जब भी आप टू फेक्टर ओंधेंटिकेशन की जो सैटिंग उसको उन करने का ट्रा कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना तो वीडियो को ज़्यादा लंबने करते हैं जान लेते हैं दो सी सोलूशन है फरस्ट अफॉल तो आपको प्लेस्टोर पर डायरेक्ट ली आ जाना है प्लेस्टोर में जैसे ही आप आ जाएंगे आपको यहाँ पर फेस्बुक से पुराना वर्जन होता है आप उसको अपडेट नहीं करते हैं तो पुराने वर्जन में जो है यहाँ पर आपको यह प्रॉलम देखने को मिल सकती है तो मेक शोर आप फेस्बुक को अपडेट कर लेंगे आप देखेंगे जो आपकी प्रॉलम होगी वह सॉल्व हो जाएगी then उसके बाद आपको problem फिर भी solve नहीं होती है Facebook के अंदर two factor authentication की जो problem है as it is बनी रहती है तो उसका solution क्या है आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ तो चलिए आपको यहाँ से back आ जाना अपडेट करने के बाद तो आपको यहाँ पर किसी भी browser को open कर लेना है यहाँ पर कर लेते हैं किसी browser को open मैंने chrome browser को open कर लिया है chrome browser को open करने के बाद यहाँ पर आपको लिखना होगा facebook.com तो यहाँ पर facebook.com लिखकर अपने account को login कर लेना है आप याद रखिए browser के अंदर आपको करना है application भी नहीं करना है then उसके बाद three lines पर आना है settings आपको देखने को मिलगे इस पर क्लिक करिए उसके बाद आपको यहाँ पर देखने को बलेगा account center इस पर क्लिक कर लीजिए account center पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से आपके सामने यह page open हो जाएगा guys यह हो चुका है अब यहाँ से आपको क्या करना है देख सकते हैं यहाँ पर आप क्लिक कर लीजिए password and security पर password and security पर जैसे मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पर option आ चुका है two factor authentication का यहाँ पर आपको क्लिक करना है आपको problem आ रही थी two factor authentication को enable करने में तो यहाँ पर अपने account को choose कर लेना है जिस भी account को two factor authentication own करना है तो यहाँ पर आप text पर click कर लिजिए यहाँ पर security की आपकी मर्जी है और यहाँ पर next पर click कर दीजिए ठीक है और जैसे आप next पर click करेंगे तो आप देखेंगे आपका two factor authentication का enable हो जाएगा कोई problem नहीं होगी आगे भी कुछ process होते हैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ तो यहाँ पर click करते हैं next पर click करते हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर number दिया हुआ है number को select करके next पर से कर देना है आप देखेंगे जब भी यहाँ पर मैं अपना account को open करने का try करूँगा देख सकते हैं code मेरे number पर आएगा तो code डाल कर यहाँ पर next में कर दूँगा तो मेरा two factor authentication हो जाएगा और यहाँ पर जब भी मुझे code receive होगा तब ही मैं login कर पाऊँगा अपने new mobile के अंदर इस account को तो इसका यह फाइदा होता है कि कोई भी अंजान व्यक्ति आपके अगो उसको password पता चल जाता है वो directly उसको enable नहीं कर पाता है आपके account को उसको code की आफशक्ता रहेगी जब भी वो open करने का try करेगा या login करने का try करेगा आपके account को तो इस बात का आपको ध्यान रखना है तो factor authentication ऐसे आपको enable कर लेनी है जो मैंने आपको बताए है यह वो process है ठीक है मसाज के वीडियो में इतना है मिलते हैं नेक्स वीडियो में